Hello dosto, मैं हूं अभिषेक और GTU Daily Tech के इस नए वीडियो के अंदर मैं आपका स्वागत करता हूं। यहां पे हम बताते हैं आपको latest tech news और जवाब देते हैं आप लोगों की टेक queries का। और इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको ये तो बता देता हूं कि आज बहुत इंटरेस्टिंग tech news है, क्योंकि मैं आपको कुछ कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूं जो कि Realme 7 और 7 Pro के बारे में है। तो ऐसे में उनको जानने के लिए वीडियो पूरा देखना। सबसे पहले बात करते हैं TECH POLL के बारे में। तो TECH POLL यहाँ पे हमने डाला था, सैमसंग का एक नया फोन आने वाला है जिसका नाम है सैमसंग A12, और इसके लिए कितने लोग इंटरेस्टेड हैं, कितने लोग इस फोन को लेंगे, अगर इसमें वैल्यू फॉर मनी नहीं भी हुआ तब भी। तो यहाँ पे 56% लोग कह रहे हैं कि हाँ, अगर सैमसंग का फोन है तो ब्रांड वैल्यू की वजह से हम लेना चाहेंगे। लेकिन यहाँ पे ऐसे भी लोग हैं जो कह रहे हैं कि बजट वैल्यू फोन्स बेहतर आ रहे हैं Realme और Redmi की तरफ से, जो कि एक सही बात भी है। Realme Redmi Chinese company जरूर हैं, लेकिन बेहतर स्पेसिफिकेशन, बेहतर वैल्यू फॉर मनी, लंबे चलने वाले फोन आप ले सकते हैं Realme Redmi की तरफ से, जबकि सैमसंग के 10,000 से नीचे वाले फ़ोन जो हैं वो बहुत ही वीक होते हैं। और इवन ना सिर्फ उनमें प्रोसेसर वीक होता है, उनका डिस्प्ले भी इन्होंने बहुत ही बेकार दे दिया है कई बार। तो ऐसे में सैमसंग की तरफ से अच्छे फ़ोन है ही नहीं 10,000 के अंदर। अब जो बात सच है वो है, M11 is just a joke, I tell you, it is a TFT display. कौन देता है यार 2020 के अंदर TFT display वाला फ़ोन, लेकिन ये लोग दे रहे हैं। लेकिन Redmi और Realme में काफ़ी अच्छे ऑप्शंस हैं, अगर इन फ़ोन्स को खरीद लें आप और इनके अंदर ब्लॉटवेयर वगैरह हटा दें तो भाई फिर तो फ़ोन आपका है, आपके हिसाब से चलेगा सब कुछ। चाइनीज़ क्या कर लेगा घर बैठे बैठे, है कि नहीं, उसका तो फ़ोन बिक गया ना। ये बात करते हैं पहली tech news के बारे में, और वो है Realme की तरफ से। Realme का 7 Pro, उसकी डिटेल्स सामने आई हैं और ये डिटेल्स मुकुल शर्मा ने शेयर की हैं। मुकुल शर्मा जी कहते हैं यहाँ पे 65 वॉट की चार्जिंग होगी, एक्सक्लूसिव है। तो यहाँ पे इनकी जो इन्फॉर्मेशन मुझे लगता है कि काफ़ी ठोस है। तो उसके बेसिस पे अगर बात करें तो 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग वाला फीचर आपको मिलेगा। Realme ने Realme 7 Pro का बॉक्स भी भेजा है, जिसमें फ़ोन नहीं भेजा, सिर्फ बॉक्स भेजा है और चार्जर भेजा है। तो ऐसे में वो ये चाहते हैं कि सब लोग इस फ़ोन की चार्जिंग के बारे में बात करें या फिर कैमरा के बारे में बात करें, लेकिन प्रोसेसर के बारे में बात क्यों ना करें भाई। प्रोसेसर के बारे में बात इसलिए ना करें क्योंकि इसमें आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन 720G। जी हाँ, 720G का नाम सुनते ही आपको लगेगा कि ये तो भाई 15,000 या 12-13 हज़ार रुपए के फ़ोन में आता है, जैसे Poco M2 Pro। तो ऐसे में ये तो फ़ोन सस्ता होना चाहिए। नहीं नहीं नहीं, फ़ोन तो इन्होंने महंगा ही बेचना है ना। 7 Pro है तो Pro तो थोड़ा महंगा ही रहेगा ना। तो मुझे लगता है 17 से 18,000 20,000 तक इसकी प्राइस जो है जा सकती है। और ये फ़ोन को महंगा बेचेंगे ये बोल बोल के कि सर आप प्रोसेसर मत देखो इसका ना, देखो कितना फास्ट चार्ज होता है, ये 65 वॉट की चार्जिंग है। दूसरा इसका कैमरा देखो सर, इसमें कैमरा कितना अच्छा दिया है। अब बात यह है कि अगर आपको फास्ट चार्जिंग मिलती है तो 1.5 घंटे में आपका फ़ोन चार्ज हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको कैमरा बेहतर मिलता है, यानी कि 64 मेगापिक्सल का नया कैमरा है और ये सोनी का सेंसर है इस बार, तो अगर कैमरा में अच्छे रिजल्ट लेके आते हैं ये लोग तो डेफिनेटली ये फ़ोन कंसिडर करने लायक होगा। तो कैमरा की वजह से अगर आप इस महंगे फ़ोन को लेना चाहें तो लो, प्रोसेसर जो है परफॉर्मेंस ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना।
ये मत सोचना कि पोको X2 जैसी परफॉर्मेंस इसमें मिल जाएगी, वो नहीं होने वाला। वो 730G में एक्चुअली में बढ़िया परफॉर्मेंस मिलती है, 720G उसका मुकाबला नहीं कर सकता। तो ऐसे में सोच समझ के लेना Realme के नए फोन्स, खासतौर से Realme 7 Pro। अब बात करते हैं अगली खबर के बारे में और वो है Realme 7 के बारे में। Realme 7 की भी स्पेसिफिकेशन ऑलमोस्ट आ चुकी है। इसके बारे में भी मुकुल शर्मा ने बोला था कि भाई इसमें G90 का नया प्रोसेसर आएगा, G95। तो G95 जो है मीडियाटेक का G90T का अपग्रेड होगा, थोड़ा सा हायर क्लॉक वर्जन होगा, वही सेम प्रोसेसर होगा, यही होता है अपग्रेड। और इसमें 65 वाट की चार्जिंग नहीं मिलेगी। तो Realme 7 जो है फिर भी सस्ता होगा, तकरीबन 15-16 हज़ार के आसपास। तो वहां पे मतलब समझ में आ जाता है, चलो ठीक है कोई बात नहीं, फास्ट चार्जिंग नहीं दी, लेकिन इस फोन में भी कैमरा अच्छा होना चाहिए। 15-16 हज़ार के फ़ोन में कैमरा अच्छा होना ही चाहिए, अदरवाइज फिर आप पोको X2 नहीं ले लोगे जाके। एनीवेज, Poco X2 पुराना फ़ोन होने के बावजूद इन दोनों फ़ोन्स को तगड़ा कंपटीशन देगा और उंगली करेगा इनकी सेल में। अब बात करते हैं अगली खबर के बारे में और वो है OnePlus की तरफ से। OnePlus की नई वॉच आने वाली है। जी हाँ, OnePlus ने लॉन्च कर दिए अपने फ़ोन, अपना सस्ता फ़ोन, अपने महंगे फ़ोन और साथ ही साथ अपने TWS यानी कि ट्रूली वायरलेस ईयरफोन्स। अब वो लॉन्च करने वाले हैं अपनी वॉच। जी हाँ, वॉच का सब लोग वेट करेंगे, मैं भी वेट करूंगा। OnePlus की वॉच होगी बढ़िया, क्लीन UI के साथ होगी ना <laughs> क्या पता उसमें भी ऑक्सीजन OS दे देंगे लोग। एनीवेज, अब बात करते हैं अगली खबर के बारे में, वो है Poco X3। Poco X3 के जो ग्लोबल PR हेड है उनका नाम है एंगुस होंगुन नंगू। सॉरी नंगू नहीं है वो, मैं थोड़ा गलत बोल गया, सॉरी, नाम ही थोड़ा अजीब है, अंगुस बोल लेते हैं। अंगुस भाई जो है इन्होंने फोटो वोटो डाला है, अपना ट्वीट डाला है, उसमें दिखा रहे हैं कि भाई हमारे Poco X3 के अंदर 64 मेगापिक्सल का कैमरा है। हालांकि डिवाइस इंडिया नहीं आने वाला है, लेकिन हमें तो सब कुछ जानना होता है, तो आप लोग जान लीजिए कि Poco X3 जो है 64 मेगापिक्सल के कैमरा के साथ है, सेंटर पंच होल के साथ है, side mounted fingerprint sensor and power button के साथ है। तो इसमें IPS display मिलेगा आपको, एमोलेड डिस्प्ले नहीं मिलेगा। सब लोग यही चिल्ला रहे हैं कि एमोलेड दे दो, एमोलेड दे दो। भाई Poco X3 is just an upgrade over Poco X2। बाद में फोन इंडिया भी आएगा, लेकिन इससे पहले Poco C3 आएगा। बाकी न्यूज़ में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अच्छी लगी यहाँ तक न्यूज़ तो वीडियो को लाइक कर दो भाई। हमेशा मुझे कहना पड़ता है, आप लोग मानते नहीं हो, सारे लोग लाइक नहीं करते हैं। अभी तक हम किसी भी न्यूज़ पे 1000 लाइक का टारगेट रीच नहीं कर पाए हैं, which is a sad thing, but अगर आप करोगे तो रीच कर पाएंगे, बस इतना ही कहूंगा। अगर न्यूज़ अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करो। अगली खबर की बात करें तो यहाँ पे Infinix Zero 8 जो है लॉन्च हो गया है G90T processor के साथ, और ये जो है एक ऐसा फोन है जो कि Infinix की तरफ से, इनका Infinix का फ्लैगशिप कह सकते हो, इतना महंगा फोन उन्होंने अभी तक लॉन्च नहीं किया। तो आई थिंक ये 15 से 20 हज़ार के बीच में कुछ होगा, महंगा रहेगा, लेकिन हिम्मत करिए Infinix ने, क्या बात है, अच्छी बात है। अब बात करते हैं अगली खबर के बारे में, वो है Redmi 9। जी हाँ, Redmi 9 जो है लॉन्च हो गया है, उसकी प्राइसिंग बहुत रखी है अच्छी Xiaomi ने। जी हाँ, मनु कुमार जैन और अंकित वेंगुलेकर दोनों ही बड़े रिस्पेक्टेड लोग हैं हमारी टेक इंडस्ट्री में, इन दोनों ने मिलकर लॉन्च किया है। और एक चीज़ जो है बाद में बोली है, उसके बारे में बाद में बताऊंगा, पहले प्राइसिंग बताता हूँ। नौ हज़ार रुपये में आपको चार G B RAM, sixty four G B की स्टोरेज, दस हज़ार रुपये के अंदर आपको चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की स्टोरेज Redmi 9 में मिल जाएगी। तो Redmi 9 is definitely good. Performance के हिसाब से डेफिनेटली ये मिड रेंज वाला फ़ोन है, ये बहुत ज़्यादा महंगे वाला फ़ोन नहीं है, तो इसमें परफॉर्मेंस आप ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन डे टू डे यूसेज में दिक्कत नहीं आएगी। मीडियाटेक का G twenty, G thirty five processor इसमें आपको मिल रहा है। जी ट्वेंटी फाइव वाला Redmi का एक और नया फ़ोन आने वाला है और पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है इसमें, सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डी डिस्प्ले है। तो देखा जाए तो ये फ़ोन आपको अच्छा लगेगा, लेकिन अभी एक और फ़ोन बाकी है, क्योंकि मनु कुमार जैन ने बोला है पिक्चर अभी बाकी है, और पिक्चर अभी बाकी का मतलब यह है कि Redmi 9i भी आने वाला है, जिसमें आपको मीडियाटेक का जी ट्वेंटी फाइव मिलेगा और वो फ़ोन इससे भी सस्ता होगा। तो ऐसे में Realme के फ़ोन से मुकाबला करने के लिए Redmi ने भी लाइन लगा दी है। Realme ने अपने प्रोडक्ट दिखा दिए, Redmi ने अपने निकाल दिए। अब देखो किसका बिकता है, जिसका भी बिके इन दोनों में से किसी का बिकेगा। सैमसंग और बाकी कंपनीज उनका तो हाल बुरा होने वाला है। तो ये थी आज की सारी टेक की खबरें। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। इस तरह के और वीडियोस के लिए लाइक कीजिए इस वीडियो को और चैनल सब्सक्राइब करिए। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।